बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Today's topic of discussion is chapter number 62 of gyton. हमने इस चैप्टर के तीन पार्ट करने हैं। पहला पार्ट में brain metabolism पढ़ेंगे, दूसरे पार्ट में हम पढ़ेंगे CSF की सर्कुलेशन और तीसरे पार्ट में हम पढ़ेंगे ब्रेन की सर्कुलेशन को पढ़ेंगे। तो पहले पार्ट पढ़ते हैं ब्रेन का metabolism. जो ब्रेन का जो metabolism होता है वो हमारी बॉडी के टोटल metabolism का 15% होता है, लेकिन जो ब्रेन का जो टिश्यू, ब्रेन टिश्यू मैस होता है वो हमारी बॉडी के टोटल बॉडी मैस से 2% होता है। इसका मैस 2% है लेकिन टोटल metabolism इसका 15% है। इतनी ज़्यादा इजाफी क्यों metabolism आ गया? इसकी मेन वजह ये होता है कि जो ब्रेन होता है हमारी बॉडी का सबसे क्रिटिकल सेंटर होता है, वाइटल सेंटर होता है। यहाँ पे इमोशंस, इमोशंस कंट्रोल होते हैं, यहाँ पे जो डिसीजंस कंट्रोल होते हैं, मेमोरी वगैरह की फॉर्मेशन भी यहीं पे होती है, जिसकी वजह से जो ब्रेन का metabolism है काफ़ी ज़्यादा होता है as compare to other normal tissues just like skeletal muscle. जो ब्रेन के अंदर ऑक्सीजन यूटिलाइजेशन होती है वो कितनी होती है? वो होती है 49 मिलीलीटर पर मिनट, ये भी काफ़ी ज़्यादा है। ग्लूकोज की यूटिलाइजेशन होती है 77 मिलीग्राम पर मिनट, ये भी बहुत ज़्यादा है। तीसरी बात ग्लूटामेट, ग्लूटामेट आपको पता है कि ये एक्साइटेटरी न्यूरोट्रांसमीटर है, तो इसकी यूटिलाइजेशन भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे अमाउंट में होगी, तो ये होती है 5.6 मिलीग्राम पर डेसीलीटर। तो ये थे brain metabolism के कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स। अब हम पढ़ लेते हैं कि जो ब्रेन के जो metabolism होता है वो ग्लूकोज के ऊपर डिपेंड होता है, वो ना लिपिड के ऊपर होता है ना प्रोटीन के ऊपर, मेनली वो ग्लूकोज के ऊपर होता है। जो ब्लड ग्लूकोज होता है स्पेसिफिकली जो, अ, सेंट्रल नर्वस सिस्टम है न्यूरॉन्स के अंदर जो ग्लूकोज चैनल होता है, ट्रांसपोर्टर होता है, जो फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन के जरिए ग्लूकोज को सेल के पुश करेगा, उस चैनल को बोलेंगे हम ग्लूट वन। याद रखिएगा कि जो इंसुलिन ग्लूट फोर को कंट्रोल करती है, किन के अंदर? एडिपोज टिश्यू के अंदर, स्केलेटल मसल के अंदर और एडिपोज और कार्डिक मसल के अंदर। जो ग्लूकोज का metabolism होता है वो न्यूरॉन्स के अंदर होता है as compare to glial cells. ऐसा क्यों हो गया? क्योंकि जो ज़्यादातर एनर्जी कौन खाते होते हैं वो न्यूरॉन्स खाते होते हैं as compare to glial cells. और एक बात आपको पता है कि जो ज़्यादा एनर्जी इस्तेमाल करेगा तो उसका metabolism भी ज़्यादा होगा, उसका मेटाबॉलिक रेट भी ज़्यादा होगा। तो जो 90% ऑफ ग्लूकोज की जो कंजप्शन होती है वो न्यूरॉन्स में होती है। न्यूरॉन्स में किस प्रोसेस को एक्टिवेट करने में? सोडियम पोटेशियम एटीपीएस पंप को चलाने में, कैल्शियम पंप को चलाने में, यानी जो पंप, जो ऐसे प्रोसेस जो एनर्जी को खाते होते हैं वो पंप ही होते हैं। तो सोडियम पोटेशियम एटीपीएस पंप को चलाना, कैल्शियम पंप को चलाना, इसके अलावा दूसरे पंप्स को चलाना, ताकि जब भी एक्शन पोटेंशियल होता है तो आयंस की जो कंसंट्रेशन होती है काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो जाती है, उसको मेंटेन करने के लिए पंप की ज़रूरत पड़ती है। वो पंप इनिशियल कंसंट्रेशन को वापस अपनी जगह पे लेके आ जाएगा। तो ये पंप को चलाने के लिए एनर्जी चाहिए होती है, वो ग्लूकोज से आती है। ग्लूकोज डिलीवरी टू ब्रेन। अब ग्लूकोज ब्रेन के पास कहाँ से आएगा? अगर ब्रेन की एक्टिविटी ज़्यादा हुई है तो जो दो मिनट का जो ग्लूकोज होता है ना वो न्यूरॉन्स के अंदर ग्लाइकोजन के फॉर्म में स्टोर होगा। तो जो फर्स्ट टू मिनट्स हो गए एक्टिविटी के, उस दौरान में जो एनर्जी चाहिए होगी वो ग्लाइकोजन के फॉर्म में आएगी, वो ग्लाइकोजन न्यूरॉन्स के अंदर पहले से ही स्टोर होगा। इसके बाद दो मिनट के बाद जो हर सेकंड होगा, हर मिनट होगा, उसकी जो एनर्जी आनी होगी वो ग्लूकोज के ऊपर डिपेंड होगी। वो ग्लूकोज डिराइव्ड होगा कैपिलरी ब्लड से। आपको बताने की ज़रूरत नहीं, ग्लूकोज ब्रेन के जो न्यूरॉन्स होते हैं उसमें एंटर होगा ग्लूट वन के ज़रिए।
और ये ग्लूट वन होता है, इसको इंसुलिन की ज़रूरत नहीं पड़ती होती। ये इसका मतलब अगर डायबिटीज़ मेलाइटस के पेशेंट में इंसुलिन, जैसे टाइप वन में इंसुलिन नहीं होती और टाइप टू में अगर इंसुलिन होती है तो उसका एक्शन काफ़ी ज़्यादा अपोज हो चुका होता है, उसकी सेंसिटिविटी कम हो जाती है, यानी उसकी रेजिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा सीवियर हो गई है। डायबिटीज़ मेलाइटस के पेशेंट में भी ग्लूकोज न्यूरॉन्स के अंदर जा रहा होता है, ये काफ़ी फॉर्चुनेट कंडीशन है। अगर ऐसा होता कि ग्लूट वन चैनल्स भी इंसुलिन के ऊपर डिपेंड करते तो जो डायबिटीज़ के पेशेंट है वो तो सर्वाइव ही ना कर पाते, क्योंकि इनके न्यूरॉन्स को ग्लूकोज नहीं मिल रहा, ग्लूकोज नहीं मिल रहा तो वो अपनी सर्वाइवल को मेंटेन नहीं कर सकेंगे। लेकिन अगर डायबिटीज़ मेलाइटस के जो पेशेंट है अगर वो इंसुलिन को ज़्यादा ले ले, इंसुलिन ज़्यादा ले ली तो वो ज़्यादा सीवियर हाइपोग्लाइसीमिया काज कराएगी। इंसुलिन अपने टारगेट टिश्यू के अंदर ग्लूकोज की ज़्यादा एंट्री करा देगी। वो टारगेट टिश्यू कौन से थे? Skeletal muscle, cardiac muscle and adipose tissue, इनमें ज़्यादा एंट्री करवा देगी। जब ग्लूकोज इतना ज़्यादा एंटर हो जाएगा स्केलेटल मसल, कार्डिक मसल और एडिपोज टिश्यू के अंदर, तो सेंट्रल नर्वस सिस्टम के लिए तो ग्लूकोज बचा ही नहीं। इस कंडीशन में जो हाइपोग्लाइसीमिया सीवियर हो जाएगा तो जो न्यूरॉन्स के पास जो ग्लूकोज सप्लाई होगी वो ना होने के बराबर होगी। फिर क्या होगा? फिर सीजर्स हो गए, कोमा होगा। इस कंडीशन में जो सी एन एस के डिसफंक्शन देखने को मिलती है ग्लूकोज ना होने की वजह से। जो ब्रेन के टिश्यू हैं उनमें एनारोबिक metabolism क्यों नहीं इतना ज़्यादा होता? इसका एक मेन वजह ये होता है कि एनारोबिक metabolism में एनर्जी बहुत ज़्यादा कम मिलती होती है। आपको पता है कि जो टू परसेंट एनर्जी मिलती होती है एनारोबिक metabolism से, लेकिन एरोबिक metabolism के नतीजे में काफ़ी ज़्यादा हमें एनर्जी मिलती है, ऑलमोस्ट थर्टी टू एटीपी मिलते होते हैं। वो दूसरी बात, न्यूरॉन्स का metabolism इतना ज़्यादा हाई होता है कि अगर वो एनारोबिक metabolism के ऊपर चले तो सारे बॉडी का ग्लूकोज भी खत्म हो जाए, फिर भी इनकी एनर्जी की डिमांड पूरी ना हो सके। तो अल्लाह ताला ने ये सिस्टम बनाया कि जो न्यूरॉन्स होते हैं ना वो एनारोबिक metabolism एक्वायर नहीं करते। अलबत्ता वो ये कर सकते हैं कि अगर स्टारवेशन सीवियर हो जाती है, ग्लूकोज की कमी इतनी शदीद हो जाती है कि वो किसी और चीज़ की ज़रूरत पड़ती है एनर्जी के लिए, तो वो कीटोन बॉडी को इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन वो एनारोबिक metabolism की तरफ जंप नहीं करेंगे। अगर इन्होंने जंप कर लिया एनारोबिक metabolism की तरफ तो एनारोबिक metabolism के ज़रिए बहुत सारे कंपाउंड्स प्रोड्यूस होते हैं, specifically lactic acid. Lactic acid तो एसिडिक एसिडिक कंपाउंड है, वो पीएच को ड्रॉप करा देगा। जब एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड की पीएच ड्रॉप कर जाएगी तो न्यूरॉन्स की जो एक्साइटेबिलिटी है वो भी कम हो जाएगी। वंस अगेन ये काज करेगा, कोमा काज कर सकता है, ये फेंटिंग काज कर सकता है। आज हम इस चैप्टर का दूसरा पार्ट पढ़ लेते हैं, चैप्टर नंबर सिक्सटी टू का gyton के अंदर C S F. C S F के बारे में कुछ नॉर्मल वैल्यूज़ पढ़ लेते हैं कि CSF का जो वॉल्यूम होता है वो 150 मिलीलीटर होता है। इसका जो प्रेशर होता है वो 65 से लेकर 195। अगर हम इसका एवरेज लेना चाहूँ तो वो होगा 130 मिलीमीटर ऑफ वाटर। तीसरा इसका रेट ऑफ प्रोडक्शन, कितना एक दिन में कितना CSF प्रोड्यूस होता है, वो होता है हाफ लीटर यानी 500 एम एल। जो नंबर ऑफ लिम्फोसाइट्स होते हैं CSF के अंदर, नॉर्मल CSF के अंदर, वो हो सकते हैं जीरो से लेकर थ्री लिम्फोसाइट्स पर क्यूबिक मिलीमीटर। स्पेसिफिकली ये क्रेनियल कैविटी में किन किन पार्ट्स में होता है? पहली बात ये वेंट्रिकल्स में होगा। वेंट्रिकल्स चार होती है, lateral, third and the एंड दो लैटरल वेंट्रिकल होते हैं, एक थर्ड वेंट्रिकल होता है और एक फोर्थ वेंट्रिकल होता है, और इनको जोड़ने वाली किनाल होती है जिसको कहते हैं हम सेरिब्रल एक्विडक्ट ऑफ सिल्वियस। दूसरी बात, ये कहाँ पे होगा? ये कुछ सब अरेक्नॉइड स्पेस होती है ब्रेन के बाहर, क्रेनियल क्रेनियल कैविटी के अंदर लेकिन ब्रेन टिश्यू से बाहर। उन सब अरेक्नॉइड स्पेस को बोलते हैं हम सिस्टर्न, जैसे इंटरपेडंकुलर सिस्टर्न, पोंटाइन सिस्टर्न और एम्बियंट सिस्टर्न। ये सिस्टर्न्स में भी CSF होता है। तीसरी बात, जो ब्रेन से बाहर होता है सब अरेक्नॉइड स्पेस, वहाँ पे भी हो सकता है। यानी ब्रेन के अंदर वेंट्रिकल्स की फॉर्म में होगा, ब्रेन से बाहर सिस्टर्न्स की फॉर्म में होगा और सब अरेक्नॉइड स्पेस की फॉर्म में होगा। CSF के फंक्शन क्या होते हैं? CSF का पहला फंक्शन होता है कि ये सीएनएस को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है ट्रॉमा से। अगर हमें कोई मुक्का लग जाए तो हमारे ब्रेन को इतनी इंजरी नहीं होती क्योंकि CSF उसको प्रोटेक्ट कर रहा है। दूसरा इसका फंक्शन होता है कि ये मैकेनिकल बोयंसी प्रोवाइड करता है, ब्रेन को सपोर्ट प्रोवाइड करता है, जिसकी वजह से ब्रेन CSF के अंदर फ्लोट करता है। वंस अगेन ये प्रोटेक्शन के मैकेनिज्म में आता है। तीसरा, ये रिजर्वायर के तौर पर काम आता है, रिजर्वायर, और कभी कभार ऐसा होता है कि जो क्रेनियल कैविटी का जो प्रेशर होता है उसको भी मेंटेन करता होता है। चौथा फंक्शन होता है कि ये सीएनएस को नरिश करता होता है, इसमें न्यूट्रिएंट्स मटीरियल भी होते हैं, लेकिन ये फंक्शन इतना ज़्यादा सीवियर नहीं, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होता नरिशमेंट का। पांचवा इसका फंक्शन ये होता है कि जो मेटाबोलाइट्स होते हैं, जैसे अमोनिया ज़्यादा प्रोड्यूस हो गया तो वो अमोनिया ग्लूटामेट से रिएक्शन करेगा, वो ग्लूटामिन बनेगी और ग्लूटामिन को ये रिमूव कर देगा एक बैरियर के थ्रू, उसको बोलेंगे हम blood air barrier and blood CSF barrier. छठा पॉइंट होता है कि ये पाइनियल ग्लैंड की सिक्रेशन को भी ट्रांसपोर्ट करता होता है, इसके पाइनियल ग्लैंड की सिक्रेशन पिट्यूटरी ग्लैंड के पास आ जाए। पिट्यूटरी ग्लैंड के पास आने के बाद ये पिट्यूटरी ग्लैंड के स्पेसिफिकली जो रिप्रोडक्टिव हार्मोन्स होते हैं एफएसएच, एलएच, इनकी सिक्रेशन को सप्रेस करता है, यानी रिप्रोडक्शन वाले मैकेनिज्म को भी ये सप्रेस करता है पाइनियल ग्लैंड की सिक्रेशन, जिसको हम मेलाटोनिन बोलते हैं।